हेलो एवरीवन, तो आज हम लोग बात करने वाले हैं क्लास टेंथ का चैप्टर टू के बारे में, जिसका नाम है polynomial. आज हम लोग यहाँ पे इसका Introduction पार्ट देखेंगे, it means total concept देखेंगे फुल चैप्टर का, और वो भी बहुत ही सिंपल लैंग्वेज में, ताकि आप चीजों को अच्छे से समझ सको। चलो हम लोग बात करते हैं, सबसे पहले स्टार्ट करते हैं इसका चैप्टर के नेम से। तो यहां पे आ जाओ, चैप्टर का नाम है polynomial. अब polynomial ना बेसिकली दो टर्म से मिलकर के बना हुआ है, एक पॉली और एक नोमियल। पॉली मींस बेसिकली होता है मेनी, पॉली मींस मेनी होता है, एंड नोमियल मींस होता है टर्म। तो मींस बहुत सारे टर्म को अगर हम लोग मिक्स कर दे, मींस एक साथ अटैच कर दे, तो क्या बन जाएगा? polynomial. समझ में आया? तो चलो यहां पे अगर आप नोटिस करो तो टर्म किसको बोलेंगे, तो ये एक आपका टर्म कहलाएगा, ठीक है। सेकेंड टर्म ये होगा और थर्ड टर्म ये होगा। तो यहां पे बेसिकली टोटल कितना टर्म है? Three term. टर्म कब डिफाइंड होगा? जब उसके बीच में प्लस माइनस आ जाए। फॉर एग्जाम्पल अगर हम लोग यहां पे लिखे हैं टू एक्स स्क्वायर, तो ये एक सिंगल टर्म है। बट अगर हम लोग लिखते हैं टू एक्स प्लस टू, तो बीच में प्लस आ गया ना, तो अब ये एक टर्म होगा और ये एक टर्म होगा। It means यहां पे कितना टर्म है टोटल? टू टर्म। समझ में आ गया? चलो वेरी गुड। और बहुत सारा टर्म है, तो अब हम लोग क्या करेंगे, टर्म के नंबर के बेसिस पे डिफरेंट डिफरेंट टाइप का polynomial होगा। चलो एक एक करके देखते हैं हम लोग। देखो polynomial यहां पे जो है, इसमें पहले हम लोग कुछ बेसिक टर्म को सीख लेते हैं, है ना। तो सबसे बेसिक टर्म क्या था पहले? टर्म ही। तो टर्म आपको बता चुके हैं कि यहां पे टोटल कितना टर्म है, तो ये एक टर्म, दो टर्म और ये थ्री टर्म, तो टोटल टर्म हो गया थ्री। अब बात करते हैं कॉफिशिएंट का कि कॉफिशिएंट क्या होता है। देखो यहां पे नोटिस करना है ना, कॉफिशिएंट जनरली किसी का मल्टीपल होता है। देखना यहां पे, यहां पे देखो एक्स स्क्वायर है ना, एक्स स्क्वायर का कॉफिशिएंट अगर हम लोग पूछेंगे तो कितना होगा? थ्री होगा, ठीक है। सिमिलरली अगर हम आपको एक्स का कॉफिशिएंट पूछेंगे तो कितना होगा? माइनस फाइव। और ये हो गया कांस्टेंट कॉफिशिएंट, ठीक है। तो यहां पे कॉफिशिएंट का मीनिंग आपको समझ में आया, तो हम आपको एक और एग्जांपल लेकर के बता देते ताकि आप इजीली समझ जाओ।
सपोज हम लोग लिखे यहाँ पे three x y square z, ठीक है। और अगर हम आपसे पूछते हैं कोएफिशिएंट ऑफ एक्स बताओ, तो बस एक्स को केवल छोड़ देना है, बाकी सारा टर्म लिख देना है, थ्री वाई स्क्वायर जेड, तो ये एक्स का कोएफिशिएंट होगा। बट अगर हम आपसे पूछते हैं वाई स्क्वायर का कोएफिशिएंट बताओ, तो फिर आपको वाई स्क्वायर को छोड़ना है, बाकी फिर ये दो टर्म और ये एक टर्म होगा थ्री एक्स थ्री एक्स जेड, ये होगा वाई स्क्वायर का कोएफिशिएंट। और अगर जेड का कोएफिशिएंट पूछे तो ये तीनों टर्म होगा। अगर एक साथ दो का कोएफिशिएंट पूछ ले, वाई स्क्वायर जेड का कोएफिशिएंट बताओ, तो क्या होगा, थ्री एक्स। समझ में आया? और अगर आपको केवल पूछे कि इसका न्यूमरल कोएफिशिएंट बताओ, तो न्यूमरल कोएफिशिएंट कितना होगा, थ्री। क्लियर है? तो कोएफिशिएंट टर्म भी आपका समझ में आ चुका है, ठीक है। अब हम लोग बात कर लेते हैं किसका, वेरिएबल। चलो देखो ध्यान से, है ना, वेरिएबल भी अच्छे से समझ लो। वेरिएबल यहां पे क्या वेरिएबल है, यहां पे x जो है एज अ वेरिएबल वर्क कर रहा है। अगर हम लोग एक डिफरेंट इक्वेशन लेते हैं थ्री वाई, तो यहां पे वेरिएबल क्या है, y। सिंपल है, वेरिएबल मीन सिंपली जिस चीज का वैल्यू वेरी करता है, चेंज होता है। फॉर एग्जाम्पल कि y का वैल्यू हो सकता है इस क्वेश्चंस में कुछ डिफरेंट रहेगा, अनदर क्वेश्चंस में डिफरेंट रहेगा, तो वो क्या होता है, वो होता है आपका वेरिएबल। नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं कांस्टेंट। तो कांस्टेंट क्या होता है, जो चीजें फिक्स हो। फॉर एग्जाम्पल सारा डिजिट वन टू थ्री फोर फाइव वो फिक्स है। फाइव मीन्स फाइव, सेवन मीन्स सेवन, ऐसा नहीं कि सेवन इक्वल्स टू कहीं पे टेन है, ऐसा नहीं हो सकता। तो कांस्टेंट मीन्स फिक्स होना। क्लियर है यहां तक? चलो अब हम लोग आगे का कुछ चीजें देखते हैं, और यहां पे अब हम लोग देखेंगे types of polynomial. Types of polynomial दो तरीके से डिफाइंड होता है, एक उसके नंबर ऑफ टर्म के अकॉर्डिंग और एक डिग्री के अकॉर्डिंग। अब चलो देख लेते हैं पहले कि नंबर ऑफ टर्म तो पता है, पर डिग्री क्या होता है सर, ये नया लग रहा है कुछ। हाँ, डिग्री हम लोग बोलते हैं कि अगर कोई polynomial गिवन है तो उसमें से जो वेरिएबल का हाईएस्ट पावर होगा ना, वही उस polynomial का डिग्री होगा। तो यहां देखो, इस polynomial में हाईएस्ट पावर कितना है, टू, तो इस polynomial का डिग्री कितना होगा, टू। एक अनदर एग्जांपल लेते हैं। अगर यहां पे हम लिखे हैं फाइव एक्स का power three plus two x plus x का पावर सेवन, तो यहां पे हाईएस्ट पावर ऑफ एक्स कितना है, सेवन, तो यहां पे डिग्री कितना हो जाएगा, डिग्री हो जाएगा सेवन। क्या समझ आया इतना बात? Very good.
तो डिग्री आपको समझ में आ चुका है और आपको नंबर ऑफ टर्म तो पता है। यहाँ पे नंबर ऑफ टर्म कितना था, थ्री। तो यहाँ पे नंबर ऑफ टर्म जो है वो थ्री है और डिग्री जो है वो कितना है, टू है। अब नंबर ऑफ टर्म के अकॉर्डिंग हम लोग देखते हैं कि कितने टाइप का polynomial होता है और डिग्री के अकॉर्डिंग भी देखते हैं कि कितने टाइप का polynomials होते हैं। चलो आ जाओ, ये रहा according to number of term. Already आप लोगों ने प्रीवियस क्लासेस में पढ़े होंगे। तो वन टर्म अगर है, वन टर्म मीन सिंपली ऐसा थ्री एक्स या ऐसे थ्री एक्स स्क्वायर या फिर केवल x to the power five या इवन केवल एक टर्म भी होगा, ठीक है, सेवन वाई। तो ये सब सारा क्या है, ये सब मोनोमियल है। मोनो मीन्स कितना होता है, मोनो मीन्स होता है वन। कितना होता है, वन। तो मोनोमियल मीन्स वन टर्म, ठीक है, समझ में आया। तो वन टर्म मीन्स मोनोमियल। अगर टू टर्म हो तो two term means binomial, bi means two होता है, क्लियर है। तो binomial means two term. For example ऐसे थ्री एक्स प्लस टू या five x square plus seven, x का पावर सेवन प्लस एक्स का पावर सिक्स, कुछ भी दो टर्म होगा तो क्या होगा, बाइनोमियल। बट यहां पे देखो, अगर हम ऐसा लिखें five x plus two x, अब ये अभी तो दो टर्म दिख रहा है बट ये दो टर्म एक्चुअल में नहीं है। कैसे? क्योंकि यहां पे भी x है और यहां पे भी x है, और अगर दोनों के पास x है it means ये दोनों ज्वाइन हो जाएगा, ऐड हो जाएगा। तो इस रीजन से इसको हम लोग five x plus two x बोलेंगे सेवन एक्स। तो ये तो बाइनोमियल नहीं हुआ, ये तो मोनोमियल हो गया। तो it means यहां पे आप एक चीज समझ गए होंगे कि हम लोग बाइनोमियल या मोनोमियल या ट्राइनोमियल आफ्टर सिंप्लीफिकेशन बोलेंगे। मींस जो चीजें गिवन है अगर पॉसिबल है सिंप्लीफाई करना तो पहले हम लोग उसको सिंप्लीफाई करेंगे एंड then बताएंगे कि ये किस टाइप का polynomial है। क्लियर है यहां तक? चलो तो अब हम लोग देख लेते हैं ट्राइनोमियल, जिसमें थ्री टर्म होते हैं, three x square plus two x plus five या सेवन एक्स का power eight plus six x plus nine x square. तो ये क्या हो गया, ट्राइनोमियल। ट्राई मीन्स कितना होता है पता है ना, थ्री होता है, ठीक है। तो ट्राइनोमियल मीन्स थ्री टर्म जिसमें होगा वो होगा आपका ट्राइनोमियल। क्लियर है यहां तक? Very good.
आगे आ जाओ। और अब हम लोग देखते हैं number of degree, means degree के अकॉर्डिंग polynomial. अगेन हम लोग बोलेंगे कि थ्री टाइप्स का होता है, है ना। एक होता है degree 1, degree 2 and degree 3। Degree 1 को बोलते हैं लीनियर polynomial. एग्जाम्पल देख लो, थ्री एक्स प्लस टू, तो ये क्या हो गया, ये हो गया एक, बताओ, लीनियर polynomial. यहां पे नंबर ऑफ टर्म नहीं देखना, यहां पे देखना ये x है, इसका पावर कितना है, 1 है। कैसे सर, कुछ तो नहीं लिखा हुआ है। अगर कोई वेरिएबल में कुछ नहीं लिखा हुआ है it means उसके पास 1 पावर होता है, तो इस रीजन से ये एक लीनियर polynomial होगा। अगर ऐसे फाइव एक्स लिखा हुआ है तब भी ये एक लीनियर polynomial होगा। समझ आया? तो लीनियर समझ में आ गया। अब आते हैं हम लोग 2 डिग्री। 2 डिग्री देखो, three x square plus two x plus five, highest degree कितना है, 2। Second example, five x square plus two, highest degree कितना है, 2। चलो एक और हम लोग एग्जांपल लेते हैं, एक्स का पावर 2, हाईएस्ट डिग्री कितना है, 2, क्योंकि वहां पे एक ही टर्म है और उसका डिग्री 2 है, तो it means ये एक डिग्री जो है इसको हम लोग क्या बोलेंगे, क्वाड्रेटिक polynomial, अगर डिग्री 2 होता है तो। क्लियर है यहां तक? चलो अब आते हैं हम लोग थर्ड 3 डिग्री वाले को क्या बोलेंगे, क्यूबिक polynomial. समझो बात को, three x to the power three plus five x square plus two, highest power 3। Second example, two x plus x to the power three, तो हाईएस्ट पावर 3। तो जिसका हाईएस्ट पावर 3 होगा उसको क्या बोलेंगे हम लोग, क्यूबिक polynomial बोलेंगे। क्या इतना दूर तक आप लोगों को समझ में आ चुका है? Very good. अब आते हैं हम लोग मेन चीजें, कि वो सारी चीजें हम लोग तब बोलेंगे जब वो एक polynomial होगा, लेकिन सारे जो लिखे हुए टर्म है वो polynomial होगा ऐसा नेसेसरी नहीं है। तो किन किन कंडीशन में एक लिखा हुआ एक्सप्रेशन polynomial नहीं होगा वो हम लोग देखते हैं। चलो सबसे first, variable not in root, it means अगर कहीं पे ऐसा लिखा हुआ है three x square plus root x means basically five, चलो रूट एक्स प्लस टू, तो अगर एक वेरिएबल रूट के अंदर है तो फिर ये polynomial ही नहीं होगा, और अगर ये polynomial नहीं होगा तो फिर इसका हम लोग डिग्री डिफाइंड नहीं कर सकते। क्लियर है? सेकेंड, अगर एक ऐसा है Three x square plus root two x plus five. यहां पे आप नोटिस करो जो रूट है ना वो केवल टू में है, एक्स में नहीं है, तो इसको हम लोग polynomial बोलेंगे। समझ आया? तो कांस्टेंट नंबर पे रूट हो सकते हैं बट वेरिएबल पे रूट नहीं होंगे। चलो सेकेंड आता है power of variable not in fraction. Second देखो, फॉर एग्जांपल अगर यहां पे एक इक्वेशन लिखा हुआ ऐसा five x square plus two x to the power three upon two which is a fraction. तो अगर एक polynomial पे फ्रैक्शन पावर होगा it means again ये एक polynomial नहीं होगा। समझ आया? Third, power of variable not in negative, negative में भी नहीं होना चाहिए। थ्री एक्स का power three plus five x to the power minus two, power किस में है? नेगेटिव में, it means ये polynomial नहीं है। और fourth condition, variable not in denominator means five x square plus two upon x, तो वेरिएबल कहां चला गया? डिनोमिनेटर में, तो अगेन ये एक polynomial नहीं होगा। क्या ये चार बात आपको समझ में आया? बताओ, आ चुका है समझ में? Very good. तो जब भी आप डिग्री या फिर which type of polynomial है वो, मीन्स मोनोमियल है कि बाइनोमियल है कि ट्राइनोमियल है, ये बताने से पहले आपको ये चेक कर लेना होगा कि वो polynomial है या नहीं है। क्लियर है यहां तक? चलो अब हम लोग थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं और कुछ सीखते हैं न्यू चीजें। यहां पे आपको एक रिलेशन पढ़ना है, relation between zeros and coefficient of polynomial. अब जीरोज होते क्या है सर ये तो बता दो। देखो यहां पे आप एक चीज समझ लेना, अगर आपके पास एक लीनियर polynomial है तो उसका अगर आप उसको सॉल्व करोगे तो आपको एक सिंगल सॉल्यूशन मिलेगा, ठीक है। बट अगर आपके पास एक क्वाड्रेटिक polynomial है तो उसमें टू सॉल्यूशन मिलेगा, अगर एक क्यूबिक polynomial है तो थ्री सॉल्यूशन मिलेगा। तो it means x का पावर अगर वन है तो वन सॉल्यूशन, x का पावर अगर टू है, हाईएस्ट पावर मींस डिग्री, तो टू सॉल्यूशन, अगर डिग्री थ्री है तो थ्री सॉल्यूशंस। ये क्लियर हो गया। अब यहाँ पे पहले ना हम हम लोग इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं, उसके बाद हम आपको वापस इसमें बताएंगे कि ये रिलेशन एक्चुअल में बोलना क्या चाह रहा है, ठीक है। तो इसको हम लोग सॉल्व करते हैं। देखो आपको पता होगा इसको हम लोग मिडिल टर्म स्प्लिट करके सॉल्व करते हैं, सिंपल है। इसमें क्या करते हैं, यहां पे कोई नंबर नहीं है तो इस सिक्स को हम लोग फैक्टर करते हैं और सिक्स को हम लोग क्या लिख सकते हैं, टू एंड थ्री। अब इस टू और थ्री को कंबाइन करके आपको फाइव बनाना है, तो क्या करेंगे, सिंपली दोनों नंबर को ऐड कर देंगे। तो ये हो जाएगा three plus two, it means five आ जाएगा। हम लोग को फाइव क्यों लाना है, क्योंकि यहां पे जो नंबर है इसी फाइव को हम लोग लाना चाह रहे थे, ठीक है। तो इसी इक्वेशंस को हम लोग लिखेंगे x square plus three x plus two x plus six is equals to zero. It means ये थ्री जो था उसके पास x लगा दिए, टू के पास x लगा दिए, तो three x plus two x again ये फाइव एक्स में कन्वर्ट हो जाएगा। ऐसा हम लोग क्यों कर रहे हैं, ताकि ये जो इक्वेशन गिवन है इसको हम लोग क्या कर सके, इसको हम लोग इजिली दो पार्ट्स में फैक्टर कर सके। चलो देखो, तो यहां से अगर आप लेते हो कॉमन, कॉमन लेने पता है ना, जो चीजें दोनों में वो कॉमन लेते हैं, तो यहाँ पे x बच जाएगा और यहाँ पे थ्री। यहाँ से टू कॉमन आ रहा है तो टू कॉमन लेंगे, तो यहाँ पे भी बचेगा x और टू थ्री जार सिक्स तो थ्री। तो अब देख लो x प्लस थ्री और x plus three again common आ जाएगा, x प्लस थ्री कॉमन आ गया दोनों से, तो बचा क्या, यहाँ पे x बच गया और यहाँ पे टू। अब यहां तक आप लोगों ने नाइन्थ में पढ़े हो, इसको थोड़ा सा एक स्टेप अगर आगे करें तो दोनों को ना एक एक बार जीरो करेंगे, x plus three equals to zero and x plus two is equals to zero. तो यहाँ पे x का वैल्यू कितना आएगा, माइनस थ्री, और यहाँ पे आएगा x का वैल्यू माइनस टू। मीन्स इसको उधर ले गए और इसको भी राइट साइड। तो यहाँ पे आप एक नोटिस किए कि अगर डिग्री टू था तो कितना सॉल्यूशंस आया, दो सॉल्यूशंस आया। अब इसी को ना हम लोग एक नेमिंग दे देते हैं, इसको बोलते हैं बेचारे को अल्फा और इसको बोलते हैं ऐसे बीटा। तो अल्फा इक्वल्स टू यहां पे कितना हो गया, minus three and beta equals to हो गया माइनस टू। बोलोगे सर ये अल्फा बीटा है क्या? ये बेसिकली जिस टाइप से हम लोग का अल्फाबेट होता है ना, उसी टाइप से ये ग्रीक में एबीसीडी को ही अल्फा बीटा गामा इस टाइप से प्रोनाउंस किया जाता है, तो इसका हम लोग यूज करते हैं।
अब यहां पे हम लोग को क्या बताना था, relation between zeros and coefficient. अब जीरोज तो आ गया, ये अल्फा बीटा क्या था, जीरोज, कोफिशिएंट कहाँ है सर, ये है कोफिशिएंट। ए हो गया एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट, बी हो गया एक्स का कोफिशिएंट और एक सी। तो मिस अल्फा बीटा और ए बी सी में रिलेशन स्टैब्लिश करना है। चलो देखो, अगर हम लोग दोनों रूट को ऐड करेंगे तो क्या होगा, और फिर हम लोग दोनों रूट को अगर प्रोडक्ट करेंगे तो क्या होगा, ये चीजें ही यहां पे लिखना है। जब आप दोनों रूट को ऐड करोगे तो आएगा b अपॉन ए और यहां पे माइनस साइन लगा हुआ रहेगा, तो alpha plus beta is equals to होगा माइनस बी अपॉन ए, और alpha into beta equals to क्या होगा, सी अपॉन ए, यहां पे माइनस नहीं होगा। ये बातें आपको समझ में आया। दोनों के डिनोमिनेटर में ए ही रहेगा, ठीक है। एक बारी क्या होगा बी अपॉन ए और दूसरी बारी होगा सी अपॉन ए। क्लियर है, बताओ जल्दी से। तो ये है आपका अल्फा बीटा में और कोफिशिएंट में रिलेशन, ठीक है। अब यहां पे अगर आप इसको वेरीफाई करना चाहो तो वेरीफाई भी कर सकते हो। कैसे, देख लो। अल्फा प्लस बीटा कितना है यहां पे देखो, माइनस थ्री और माइनस टू, तो यहीं पे हम लोग लिख रहे हैं माइनस थ्री और minus two is equals to minus beta का, बी का वैल्यू यहां पे देखो, बी का वैल्यू फाइव और ए का वैल्यू कुछ नहीं है तो वन। तो देख लो माइनस थ्री और माइनस टू कितना आया, माइनस फाइव, और यहां पे भी कितना है माइनस फाइव, तो वेरीफाई हुआ ना। सिमिलरली इसका देखो इंटू करो, minus three into minus two, minus three into minus two, तो लेफ्ट साइड कितना आ गया माइनस सिक्स, राइट साइड देखो सी के प्लेस पे कितना है सिक्स, अच्छा ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, सी के प्लेस पे कितना है, क्योंकि यहाँ पे क्या है सिक्स सी, और ए के प्लेस पे कुछ नहीं तो वन, तो सिक्स इक्वल्स टू सिक्स भी आ चुका है। क्लियर है यहां तक, वेरी गुड। चलो आगे देखते हैं। आगे इसी का एक एग्जाम्पल है तो हम आपको वहीं पे सारा चीजें अच्छे से बता दिए, इसलिए हम यहाँ पे नहीं इसको सॉल्व कर रहे हैं। देख लो, बोला find the zeros of the quadratic polynomial, means इसका पहले जीरोज फाइंड करना है and verify the relation between zeros and coefficient. तो ऑलरेडी हम आपको यहां बता दिए कि जीरोज ऐसे फाइंड करने हैं और ऐसे फिर आपको वेरीफाई कर देने हैं बस। तो ये सेम प्रोसेस से आप लोगों को ये क्वेश्चन सॉल्व करके और कमेंट बॉक्स में बताना है कि आपका वेरीफाई हुआ या नहीं हुआ। क्लियर है? चलो आ, थोड़ा सा हिंट कर देते हैं ऐसे, आप देख लो, x square plus seven x plus ten, ठीक है। इस टेन को क्या करोगे बताओ, टेन को आप टू इंटू फाइव लिख सकते हो क्या, लिख सकते हो। और टू को और फाइव, टू फाइव कितना हो जाएगा, सेवन हो जाएगा। हम लोग को लाना भी कितना है, सेवन। तो x square plus five x plus two x plus ten equals to zero आपको खुद से लगा देना है, है ना। यहां से कुछ कॉमन आ रहा है, क्या आएगा कॉमन, एक्स, तो यहां पे बचेगा एक्स प्लस फाइव, और यहां से क्या कॉमन आ रहा है, टू, तो यहां पे बचेगा एक्स और टू फाइव जार टेन, तो ये हो जाएगा फाइव। ये दोनों कॉमन आ रहा है, एक्स प्लस फाइव और एक्स प्लस फाइव, तो यहाँ पे बच गया एक्स और यहाँ पे टू, एक्स और इसके प्लेस पे टू इक्वल्स टू जीरो। एक बारी इसको जीरो करोगे और एक बारी इसको जीरो करोगे तो आपके पास आ जाएगा x equals to minus five और x equals to minus two आ गया। अब वेरीफाई के केस में क्या करोगे, alpha plus beta equals to minus b upon a. Alpha कितना है, इसी को अल्फा बता दो और एक को बीटा, किसी को भी अल्फा बीटा बना सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। तो अल्फा का वैल्यू माइनस फाइव प्लस बीटा का वैल्यू माइनस टू, और यहाँ पे देखो माइनस बी का वैल्यू कितना है, सेवन है, सेवन, और ए का वैल्यू कुछ है ही नहीं, इट मीन्स वन। तो माइनस फाइव और minus two, minus seven equals to minus seven, तो ये हो गया वेरीफाइड। समझ आया बताओ। सिमिलरली उसका अल्फा इंटू बीटा का भी करोगे, है ना। अल्फा का value minus five, minus five और माइनस टू, माइनस फाइव और माइनस टू, एक second, minus two equals to c by a. Formula क्या होता है, alpha into beta equals to क्या होता है, सी बाय ए होता है ना। तो देख लो सी का वैल्यू कितना है, टेन, और ए का वैल्यू कुछ नहीं है तो वन, तो minus five into minus two ten, और इधर भी टेन, तो ये हो गया आपका वेरीफाई। क्लियर है? चलो बता ही दिया आप लोगों को पूरा। नेक्स्ट ना इसी का रिवर्स फॉर्म है। रिवर्स मीन्स क्या कि अभी आपको ये बोला था कि एक इक्वेशन है, उससे आप उसको सॉल्यूशंस निकालो और उसको वेरीफाई करो। अब ना रिवर्स ये है कि अब ना सॉल्यूशन दिया हुआ है और बोल रहा है कि आप इक्वेशन निकालो। चलो देखते हैं कैसे करेंगे।
Find the quadratic polynomial the sum and product of whose zeros are, means sum और प्रोडक्ट गिवन है। सम मीन्स क्या गिवन है, अल्फा प्लस बीटा, और प्रोडक्ट मीन्स क्या गिवन है, अल्फा इंटू बीटा। तो alpha plus beta minus three given है और अल्फा इंटू बीटा टू गिवन है। अब अगर इससे आपको इक्वेशन लिख, लिखना है तो सिंपल है। इक्वेशन होता है x square minus alpha plus beta into x plus alpha into beta, ये आपको याद रखना है। तो यहां पे देखो x square minus alpha plus beta कितना है, माइनस थ्री, और एक माइनस यहां ऑलरेडी है, है ना। चलो अभी लिख ही लो, minus three into x and alpha into beta two है, तो ये हो जाएगा x square minus minus plus three x plus two, ये आएगा आपका रिक्वायर्ड polynomial. अब बहुत बार क्या करता है एग्जाम में कि ये सम और प्रोडक्ट ना दे करके ना उसका रूट्स दे देता है, मीन्स अल्फा अलग और बीटा अलग, और स्टूडेंट मिस्टेक कर देते हैं। वो सोच लेते हैं कि वो सम और प्रोडक्ट ही दिया हुआ, बट ऐसा नहीं है। क्वेश्चंस को हमेशा ध्यान से पढ़ना। अगर ये अल्फा बीटा ऐसा दिया हुआ है तो आप अल्फा प्लस बीटा पहले निकाल लें, अल्फा इंटू बीटा भी निकाल लें, देन इसको यहां और इसको यहां पे पुट करें। क्लियर है? तो क्लास टेंथ में आपको इतना ही चीजें पढ़ना है, बट यहाँ पे थोड़ा सा आपको हम चीजें एक्स्ट्रा बता रहे हैं। क्यूबिक polynomial एग्जाम में नहीं आएगा, बट इसको अगर आप समझोगे ना तो आपका जो क्वाड्रेटिक polynomial है वो कभी नहीं भूलोगे। समझ आया? इस रीजन से क्यूबिक वाला केवल देख लो कि रिलेशन क्या होता है, इस पे कोई क्वेश्चंस कुछ नहीं करने वाले, केवल रिलेशन देखो आप। इसमें रिलेशन होता है अल्फा प्लस बीटा प्लस एक गामा बोलते हैं, थ्री क्यों? क्योंकि यहां पे पावर कितना है, थ्री, तो इसका रूट्स भी कितना होगा, थ्री होगा, जिसको अल्फा बीटा और गामा बोलते हैं। सेकेंड पेयर में alpha beta plus beta gamma plus gamma alpha, और थर्ड में होगा अल्फा बीटा गामा। तो यहाँ पे रिलेशन भी कितना होने वाला है, थ्री रिलेशन होगा। अब देखना ये रिलेशन का वैल्यू क्या होगा, एक होगा माइनस बी बाय जैसा उसमें होता था, सेकेंड होगा सी बाय और थर्ड होगा माइनस डी बाय ए।
तो यहां से आप क्या सीखे कि जो अगर सम लिखे तो बी बाई ए, दो दो का प्रोडक्ट लिखे तो डी बाई ए, ये सी बाई ए, और इसको डी बाई ए, और माइनस साइन जो है वो अल्टरनेट चल रहा होता है स्टार्टिंग विथ माइनस। तो देखो माइनस के साथ स्टार्ट हुआ तो पहले माइनस मीन्स यहाँ माइनस है, यहाँ प्लस है, यहाँ माइनस है। तो समझ लो अगर पावर फोर होता तो कैसे होता, फर्स्ट में माइनस प्लस माइनस प्लस। अगर पावर फाइव होता तो कैसा होता, minus plus minus plus minus. समझ आया? तो अब क्वाड्रेटिक जब आप लिखोगे तो अब आपका गलत नहीं होगा। तो ये था Chapter 2 का कंप्लीट कंसेप्ट। अगर आप अच्छे से समझ लिए हैं तो Chapter 2 में आपको कुछ भी प्रॉब्लम नहीं होने वाला, ठीक है। तो ये टोटल कंसेप्ट था इस चैप्टर का। I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा, और कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताना, है ना, और अपने फ्रेंड सर्कल में भी शेयर कर देना। और हाँ, एक्सरसाइज अगर आपको देखना है इस चैप्टर का, डिस्क्रिप्शन में सारा एक्सरसाइज का लिंक प्रोवाइड किया हुआ है। हम मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में।